पिछले संस्करण में हमने ये जानने और समझने का प्रयत्न किया था कि भारतीय संस्कृति और सभ्यता में ये रत्नों की उत्पत्ति कैसे हुई और रत्न हमारी सभ्यता में कैसे जुड़े। उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज हम राशि रत्नों के विषय में जानकारी थोड़ा साझा करेंगे। किस ग्रह के लिए, है ना, किस ग्रह को बल देने के लिए, किस ग्रह के क्रूर प्रभाव से बचने के लिए कौन सा रत्न हमको धारण करना चाहिए, इसका उत्तर भी हमको हमारे भृगु संहिता में या और जो हमारे कई सारे ज्योतिष के सिद्धांत के जो हमारे ग्रंथ हैं उसमें हमको उत्तर मिलता है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The Newswala network और मैं हूं आपके साथ विशाल गोस्वामी। जैसे कि आप सभी को पता है कि एक हमारा प्रोग्राम चलता है जो है सार तत्व। सार तत्व में हम वो चीज़ें दिखाते हैं कि अगर हमने कुछ इस प्रकार से करा तो क्या करना चाहिए। जैसे कि केदारनाथ जी के कपाट छः महीने में क्यों बंद होते हैं, उसका उत्तर आपको मिल गया होगा। इससे पहले हमने अपने प्रोग्राम में दिखाया था कि रत्नों की उत्पत्ति कैसे हुई। ये हमारा जो प्रोग्राम है ये प्रत्येक रविवार को शाम पाँच बजे दिखाया जाता है और इससे पहले वाले प्रोग्राम में हमने रत्नों के बारे में बताया था। आपको मोटी-मोटी जानकारियाँ हमने दे दी थी, जिसको हमने बेसिक नॉलेज कहते हैं, सामान्य ज्ञान जो रत्नों के बारे में होता है वो हमने सबने आपने देखा होगा। और हाँ, हमारे साथ जो श्वेतांक त्रिपाठी जी हैं, इन्होंने आपको बताया था। ऐसे ही आज इस सार तत्व प्रोग्राम में हम आपको दिखा रहे हैं कि नवरत्न, जो नवरत्न हैं आप सभी जानते हैं, उस नवरत्न का क्या-क्या कार्य है। श्वेतांक जी, सबसे पहले तो आपका The Newswala network में स्वागत।
बहुत बहुत धन्यवाद विशाल जी, पुनः मुझे यह अवसर देने के लिए। पिछले संस्करण में हमने ये जानने और समझने का प्रयत्न किया था कि भारतीय संस्कृति और सभ्यता में ये रत्नों की उत्पत्ति कैसे हुई और रत्न हमारी सभ्यता में कैसे जुड़े। उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज हम राशि रत्नों के विषय में जानकारी थोड़ा साझा करेंगे कि कौन-कौन से रत्न होते हैं, किस-किस राशि के रत्न होते हैं और किस-किस प्रकार के रत्न होते हैं। उसकी जानकारी मैं आज आपको आपके चैनल के माध्यम से आपके व्यूअर्स को देने का प्रयास करूंगा।
अच्छा, सबसे पहले जो मेरा सवाल है कि ये नवरत्न कैसे बने?
देखिए, ये विषय हमने पहले भी लिया था। हमारा जो सौर मंडल है उसमें नवग्रह की पूजा हम आदि काल से ही करते आ रहे हैं, है ना। आजकल साइंटिस्ट तो ये अब चीज़ें हुई, अब प्लेनेटरी ये ढूंढ के बता पा रहे हैं साइंटिस्ट की सात प्लेनेट हैं, आठ प्लेनेट हैं, नौ प्लेनेट हैं। लेकिन हमारी सभ्यता और संस्कृति में पिछले कई हज़ार सालों से, बहुत प्राचीनतम समय से ये नवग्रहों के पूजन की हमारे यहाँ विधि है। तो उन्हीं पूजन की विधि के साथ साथ उन नवग्रहों जैसे कि बृहस्पति हो गया, शुक्र हो गया, मंगल हो गया, बुध हो गया, उन्हीं के रत्न भी हमारे वेदों में, पुराणों में, धर्म ग्रंथों में मिलते हैं कि किस ग्रह के लिए, है ना, किस ग्रह को बल देने के लिए, किस ग्रह के क्रूर प्रभाव से बचने के लिए कौन सा रत्न हमको धारण करना चाहिए। इसका उत्तर भी हमको हमारे भृगु संहिता में या और जो हमारे कई सारे ज्योतिष के सिद्धांत के जो हमारे ग्रंथ हैं उसमें हमको उत्तर मिलता है।
तो जैसे कि आप बता रहे हैं कि नवग्रह पूजा नवग्रह पूजा कराते हैं, लोग कराते हैं, शांति के लिए कराते हैं, क्या उसी से इसको जोड़ा जाता है?
जी, देखिए, जब भी कोई जातक पैदा होता है तो उसकी कुंडली बनाई जाती है। उस कुंडली के आधार पे, उस कुंडली के जो लग्न उसका चार्ट होता है उसमें ये देखा जाता है कि नवग्रह उसकी कुंडली में कहाँ बैठे हैं और उस जातक के जीवन में क्या प्रभाव अपना डाल रहे हैं। ये भी देखा जाता है साथ में कि कौन सा ग्रह उस जातक के लिए बली है, यानी कि उसको उसको भविष्य में उसको लाभ कर सकता है। और ये भी देखा जाता है कि कौन सा ग्रह उस जातक को, है ना, उसको थोड़ा सा उसको बचा के चलना पड़ेगा जिस ग्रह से, यानी कि उसको थोड़ा नुकसान दे सकता है। नुकसान कई माध्यमों से ग्रह देते हैं। आपको एक्सीडेंट का भी ग्रह दे सकते हैं, जैसे एक्सीडेंट आपका हो गया या ऑपरेशन के ग्रह किसी के व्यक्ति के बनते हैं, या कुछ भी ना हो तो चंद्रमा एक ऐसा ग्रह है जिसको मन का कारक कहते हैं, तो वो मन को विचलित कर देता है। छात्र जीवन में यदि किसी का चंद्रमा खराब हो जाए तो अच्छा खासा बच्चा भी, मतलब अच्छा पढ़ने वाला बच्चा भी जीवन में पढ़ाई नहीं कर पाता है, उसका मन विचलित हो जाता है, क्योंकि चंद्रमा मन का कारक है। तो उन्हीं ग्रह स्थितियों को सामान्य करने के लिए और अच्छे ग्रहों को बल देने के लिए और बुरे ग्रहों के प्रभावों को बचाने के लिए इन रत्नों का प्रयोग आदि काल से हमारी संस्कृति और सभ्यता में किया जा रहा है।
तो कहने का मतलब आपका यह है कि वन प्लस वन टू, तो अगर पूजा भी कराएँ और रतन भी पहने।
जी जी, ये देखिए, ये कोई आज का विषय तो है नहीं। रत्नों का मैंने आपको पहले भी बताया था, पहले संस्करण में भी हम लोगों ने ये जाना था कि ये रत्नों का महत्व और रत्नों का प्रभाव कोई आज की जानकारी हमको नहीं मिली।
ये हमारे जिन वेदों की हम आयु का अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते, उन वेदों में रत्नों का महत्व हमको मिलता है। पहले भी मैंने इस बात को कोट किया था कि जो ऋग्वेद हमारी भारतीय सनातन संस्कृति का सबसे पुराना वेद है, उसके प्रथम श्लोक में रत्न और रत्न की उत्पत्ति के विषय में संबंध आता है। तो हम लोग तो जो बचा कुचा ज्ञान हमारे ऋषियों से, हमारे शास्त्रियों से, हमारे आचार्यों से हमारे पास आ रहा है, सिर्फ उन्हीं का अनुमोदन और अनुपालन कर रहे हैं और जिससे मानव मात्र को फ़ायदा पहुंच ही रहा है। तो आप कह सकते हैं one plus one is equals to two.
तो अब हमारे सामने नवरत्न रखे हैं। अब इसमें श्वेतांग जी से जानेंगे कि कौन सा रत्न किस प्रकार से कार्य करता है, उनके नाम क्या क्या हैं।
सबसे पहले तो हम शुरू करेंगे जो ग्रहों का राजा होता है सूर्य। सूर्य को ग्रहों का राजा कहा गया है। सूर्य का रत्न होता है माणिक्य। देखिए ये माणिक्य है। सूर्य जिनका बलवान होता है वो जातक बेहद ही कुशाग्र बुद्धि होते हैं और बहुत ही अल्प आयु में, यानी कि कम आयु में ही बहुत उच्च तरक्की को प्राप्त कर जाते हैं। यानी कि उनको जो जिसको बोलते हैं कि फेम मिलना बहुत ही जल्दी आयु में, जिसका सूर्य मजबूत होता है उसको बहुत जल्दी आयु में नेम और फेम की प्राप्ति हो जाती है। तो ये प्रभाव है सूर्य का।
तो मतलब सूर्य को अर्घ भी दें और ये वाला रत्न भी धारण करें।
सूर्य, देखिए एक बात मैं आपके चैनल के माध्यम से स्पष्ट कर दूं आपके व्यूअर्स को कि कभी भी कोई भी रत्न बिना किसी ज्ञानी ज्योतिषाचार्य की नॉलेज में लाए बिना न पहने। आप अपनी कुंडली का अच्छे से विस्तृत विश्लेषण करवाएं, जहां भी आपकी आस्था रहती हो, जहां भी आपका विश्वास रहता हो, और अपनी कुंडली के आधार पर ही आप रत्नों को धारण करें। अन्यथा ऐसे ही किसी के बताने पे कि ये रत्न ये करता है, ये रत्न ये करता है, ये रत्न ये करता है, इस प्रकार से कभी भी किसी को रत्न धारण नहीं करने चाहिए। कारण, इन रत्नों में यदि किसी के जीवन को अर्श से फर्श से अर्श तक ले जाने की अगर शक्ति है तो इन्हीं रत्नों में अर्श से फर्श तक लाने की भी क्षमता है। तो हमेशा रत्नों को धारण करना। अब मैंने देखा कहीं हमारे पास भी बहुत से लोग आते हैं कि जी हमारी राशि ये है, इस राशि में कौन सा रत्न हम पहन ले। तो मैं हमेशा उनको भी ये मना करता हूँ कि आप पहले अपना बर्थ चार्ट देखें। बर्थ चार्ट में आपके ग्रह कहाँ बैठे हैं, आपके प्लेनेटरी सिचुएशंस क्या बन रही हैं, उसके ही आधार पे अपने पंडित से, अपने ज्योतिषी से जानकर, अच्छे से समझकर, दिखाकर तभी आप रत्नों को धारण करें। आप इस प्रकार से इन रत्नों का और इन शक्तियों का, ये देवीय शक्तियां जो हमको प्राप्त हैं, इन रत्नों के माध्यम से पूर्ण लाभ अपने जीवन में ले पाएंगे।
अब चलते हैं दूसरे रत्न की।
अब हम बात करते हैं जो इन नव ग्रहों में जिसको सेनापति कहा गया है, मंगल। मंगल ग्रह जिसको भौम भी कहा जाता है, यानी कि भौमाय। भौमाय मीन्स पृथ्वी के, धरती के पुत्र। ऐसे मंगल देव, मंगल का रत्न होता है मूँगा। ये मूँगा, ये तिकोना भी आता है और सिलेंड्रिकल भी आता है। इसमें सफ़ेद मूँगा भी आता है। जिन जातकों को गुस्से की समस्या होती है तो उनको लाल मूँगा ना पहना के सफ़ेद मूँगा पहनाया जाता है ताकि उनको मूंगे का लाभ भी दिया जा सके और उनको जो उनके गुस्से की प्रवृत्ति है, जो क्रोध की प्रवृत्ति है, उसको भी नियंत्रित किया जा सके। तो ये मूँगा है।
तो इसकी शेप अलग हो सकती है लेकिन कार्य वैसी करेगी।
कार्य ऐसे ही करता है। इसका इसका क्या आ, मैं शेप का भी आपको बता देता हूँ। बेसिकली ये मूँगा रत्न जो हमको मिलता है, ये हमको समुद्र के अंदर से मिलता है, है ना। समुद्र के अंदर से ये जैविक रत्न है, जैसे आप पेड़ समझ सकते हैं ना, कोई जैसे समुद्र के अंदर पनपा कोई जीव जो कि बहुत समय तक उसी अवस्था में रहा हो, तो वो जम जाता है, तो उसकी ब्रांचेस में से ये कैप्सूल निकलता है और जो ट्रायंगल मूँगा होता है वो उसकी जड़ में से निकाला जाता है। इसको लक्ष्मी मूँगा भी कहते हैं ट्रायंगल को। तो इस प्रकार से ये मूँगा रत्न हमको प्राप्त होता
तो जैसे कि जो ये अलग अलग शेप में हमें दिखाई दे रहा है, क्या इसे कटिंग किया जाता है अलग अलग शेप में या कुदरती रहता है?
है। ये देखिए जो ब्रांचेस हैं, कटिंग तो आपको करना ही पड़ेगा पत्थर को, है ना। कोई भी पत्थर जो खान में से निकल रहा है वो ऐसा तो नहीं निकलेगा कि इतना सुंदर दिख रहा हो। जैसे देखिए आप, ये पन्ना कितना सुंदर दिख रहा है, कितना कट है। कटिंग तो इनकी करनी ही पड़ती है, है ना, तभी ये जाके इनकी कटिंग होती है। इनको जैसे मान लीजिए ये तिकोना मूँगा है, ट्रायंगल है, तो ये जड़ में से निकलता है। बेसिकली ये कम होता है क्योंकि एक पेड़ की जड़ तो एक ही होगी, है ना, जड़ का तो एक ही तना होगा, उसकी ब्रांचेस बहुत सारी हो सकती हैं।
ट्रायंगल मूँगा।
तो इस कारण से ये हमें अधिकाय मात्रा में मिल जाता है कैप्सूल, और जो ट्रायंगल मूँगा होता है वो कंपैरेटिवली कम निकलता है। इस कारण से इसका जो मूल्य है वो भी जो कैप्सूल मूँगा है उससे ज़्यादा रहता है। तो ये मंगल ग्रह के लिए मूँगा हम प्रयोग करते हैं। आगे बढ़ते हैं।
अब चलते हैं हम तीसरे रतन की ओर।
अब हम बात करेंगे देवगुरु बृहस्पति रत्न की, है ना। देवगुरु बृहस्पति, बृहस्पति आपके जीवन में बहुत सारी चीज़ों के कारक हैं। आपकी शादी के कारक हैं, है ना, आपके जीवन में आपकी पढ़ाई के कारक हैं, आपके व्यक्तित्व के कारक हैं, और आप जो व्यापार करते हैं उसमें जो आप पार्टनरशिप करते हैं उसके भी कारक देवगुरु बृहस्पति हैं।
तो बृहस्पति के लिए पुखराज रत्न पहना जाता है ना, ये पुखराज रत्न है। इस रत्न को धारण बृहस्पति देव के लिए किया जाता है। जिन जातकों की कुंडली में बृहस्पति को मजबूत करने का योग होता है, वो लोग जो है पुखराज स्वर्ण में धारण करते हैं। सोने में पुखराज की मुद्रिका को पहनाया जाता है, जिस कारण से बृहस्पति ग्रह के पूर्ण लाभ जातक अपने जीवन काल में ले सके। इसके भी कई क्वालिटीज़ आती हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये अलग अलग जो बहुत अच्छा पुखराज आता है वो सिलोनी माइंस का आता है। जैसे कि मैं आपको दिखा दूं, ये हमारे पास सर्टिफाइड पुखराज मिलता है। ये जी जे ई पी सी से certified I I G J gem testing lab जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, उससे प्रमाणित पुखराज हैं। सभी रत्न हमारे यहाँ जो फुल ऑथेंटिकेशन के साथ, पूरे प्रमाणिकता के साथ हमारे यहाँ आपको रत्न मिलते हैं। तो ये ये टॉप क्वालिटी होती है, मतलब पूरे वर्ल्ड में जो सबसे बेस्ट माइन के पुखराज हैं वो सिलोनी माइंस होती है, श्रीलंका से निकलते हैं। तो ये पुखराज सर्टिफिकेशन के साथ भी तिरुपति रत्न केंद्र पर उपलब्ध है।
देखिए, जैसे कि आप देख सकते हैं कि जितने भी ये रत्न हैं ये सब सर्टिफाइड हैं। इसमें आपको बाकायदा सर्टिफिकेट दिया जाता है, लैब टेस्टेड हैं और आप इसे कहीं भी दिखा सकते हैं। यदि आप तिरुपति रत्न केंद्र से ये रत्न खरीदते हैं तो आप इसको कहीं भी दिखवा सकते हैं।
दरअसल विकास जी, हमारे रत्नों को कहीं दिखाने की आवश्यकता नहीं, कारण मैं खुद एक रत्न विशेषज्ञ हूँ, मैं आई आई जी जे से सर्टिफाइड हूँ और जो सर्टिफिकेशन हम अच्छे रत्नों में देते हैं वो भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जी जे ई पी सी जो पूरे भारत में सबसे विश्वसनीय लैब है उसका सर्टिफिकेशन देते हैं। इंटरनेशनली रिनाउंड और इंटरनेशनली मान्य सर्टिफिकेशन के साथ हम आपको रत्न देते हैं।
मैंने इसलिए आपको, मैं आज श्वेतांग जी बता दूं कि मैंने इसलिए कहा है कि, कि लोगों के अंदर जो हमारे दर्शक हैं उनके अंदर ये रहता है कि कहीं ना कहीं हम कहीं ऐसे ऐसे ना हो गए हों जैसे लुट गए हों, महसूस कर रहे हैं, करते हैं कितनी बार, तो इन चीज़ों का कई ख्याल आते हैं।
जी जी जी, बिल्कुल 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 ठीक बात। कहीं पर भी नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल सही बात है ये ये सभी बिल्कुल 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 बिल्कुल।
तो इसलिए मैंने कहा कि आप कहीं भी जहाँ संतुष्टि हो आप वहाँ दिखा सकते हैं।
नहीं नहीं, हमारे आपके आपके माध्यम से मैं आपके व्यूअर्स को ये बता दूं कि हमारे यहाँ सबसे विश्वसनीय हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक नेचुरल शुद्ध प्योर रत्न सबसे ज़्यादा किफ़ायती दामों पर दिए जाते हैं। ये दाम हमारे यहाँ दाम भी और रत्न की गुणवत्ता भी दोनों ही बहुत मैटर करती है और हम हमेशा उसका सम्मान करते हैं।
चलिए अब हम चलते हैं चौथे नग की ओर, जो कि चौथा नग जो बताएंगे श्वेतांग जी।
अब हम बात करेंगे चंद्र ग्रह की। चंद्र ग्रह जैसे कि मैंने आपको बताया कुंडली का बेहद ही महत्वपूर्ण ग्रह है। चंद्र ग्रह के लिए हम लोग धारण करते हैं मोती।
चंद्रमा को मन का कारक भी कहा गया है। तो और जैसे ये मोती है, ये कोई साधारण मोती नहीं है, ये साउथ सी का पर्ल है है ना? जो मोती मैंने आपके सामने रखे हैं, ये साउथ सी के नेचुरल पर्ल है। तो ये बहुत ही एस्ट्रोलॉजिकली पर्सपेक्टिव से ये बहुत ही अच्छा मोती माना जाता है। इसका जो इफ़ेक्ट होता है, वो साधारण जो फ्रेश वाटर पर्ल जिसको हम सुच्चा मोती भी आम भाषा में कहते हैं, हालाँकि वो सुच्चा मोती नहीं होता, क्योंकि सुच्चा मोती बहुत ही रेयर होता है और बहुत ही कम मिलता है और बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है, बहुत ही महँगा होता है। तो जो सूचा मोती मार्केट में चलता है वो भी मैं आपको दिखा दूँगा। वो सस्ता भी होता है और आप समझ सकते हैं वो खेती के माध्यम से हमको प्राप्त होता है। तो ये साउथ सी का पर्ल है, ये नेचुरल हम इसमें आप देख पा रहे होंगे, इसमें इसके बर्थ मार्क हैं। जो ये आपको दिख रहा है, ये है ना, ये आपके कैमरे के माध्यम से, ये इसके नेचुरल बर्थ मार्क हैं इस मोती के। तो ये साउथ सी का पर्ल है, इसको चंद्रमा के लिए धारण कराया जाता है।
अच्छा, जैसे कि मार्केट में कहा जाता है कि मोती को अगर पहचानना हो तो कहते हैं कि उसमें आग लगा के देखिए वो पिघलेगा नहीं, तो वो ओरिजिनल मोती हो।
देखिए, आप कुछ मत कीजिए, यदि आपको मोती को पहचानना हो तो आप किसी विश्वसनीय लैब के पास, है ना, उस मोती को लेकर जाइए और वहाँ से उसकी रिपोर्ट लीजिए, है ना, वहीं से आपको सही सारा सार तत्व पता लग पाएगा। ऐसे तो सौ मुँह सौ बातें हैं, लोग अन्यथा अन्यथा कहानियाँ बनाते हैं, नई नई चीज़ें लाते हैं, इसको इसमें डुबा दो, इसको इससे उभार लो, ऐसा कर लो, वैसा कर लो, है ना। तो मोती आप हमेशा कोई भी रत्न हो, आप एक अच्छी जेन्युइन लैब से टेस्ट कराएँ और या तो टेस्ट कराया हुआ ही आप उसको परचेस करें। कौन सी लैब से? जो ऑथेंटिक लैब हो। लैब भी बहुत सारी हैं और हर घर में हर गली में लैब खुली हुई है बहुत सारे जगह पे, तो वो भी ऑथेंटिकेशन नहीं है। जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से सर्टिफाइड लैब हो, वहाँ से आप अगर आप अच्छा रत्न पहनना चाहते हैं तो मैं हमेशा आपको रिकमेंड करूँगा। मैं अपने जितने कस्टमर्स मेरे हैं भी, मेरे जो जेन्युइन कस्टमर्स हैं, मैं उनको हमेशा खुद से भी, क्योंकि लोग मुझे कहते हैं कि नहीं श्वेतांग जी आप हमको दे रहे हो तो हमको किसी पेपर की ज़रूरत नहीं है, है ना, हमें कोई कागज़ नहीं चाहिए, आपने दे दिया बस, हम, हम हमारे लिए वही विश्वास है। तो मैं उनको भी मना करता हूँ और मुझे भले ही एक हफ़्ता लगे, मैं उस रत्न को स्वयं अपने उस पर उसको टेस्ट करा के उसके पेपर बनवा के तब उनको देता हूँ। इससे ग्राहक की भी संतुष्टि रहती है और हमारी भी ऑथेंटिसिटी बनी रहती है। ग्राहक को भी पता रहता है कि उसने क्या लिया है। ये ये बहुत आवश्यक चीज़ है। जब तक मुझे पता ही नहीं होगा कि मैंने मैंने लिया क्या है, मैंने पहना क्या है, तो मैं उस पर अपना विश्वास भी नहीं जता पाऊँगा। और जब विश्वास नहीं जता पाएंगे आप, तो आप आपको वो रिजल्ट भी नहीं मिल पाएगा जो आपको अपेक्षित है। तो विश्वास बहुत ज़रूरी है।
तो अब चलते हैं पांचवें रत्न की ओर। अब पांचवें रत्न के बारे में बताएंगे।
ये हरा रत्न आपने बहुत सभी लोगों के हाथ में देखा होगा। ये बुध ग्रह का रत्न है, इसको पन्ना कहते हैं।
छात्रों के जीवन में बुध ग्रह का बहुत ही अहम योगदान है। कुशाग्र बुद्धि वाला कोई छात्र होगा, कोई जातक होगा तो उसका बुध उसकी राशि में देखिएगा मजबूत बैठा होगा। जिन जातकों को बोलने की समस्या होती है, आपने देखा तुतलाते हैं कभी या कुछ हकलाते हैं, कुछ दिक्कत होती है, है ना, तो उनको बुध रत्न धारण करना चाहिए, पन्ना रत्न धारण करना चाहिए बुध का। इससे क्या है, छात्रों में कॉन्फिडेंस भी बिल्डअप होता है और वाक क्षमता है ना जी, वाक क्षमता मतलब बोलने का जो एक जो सेटअप होता है ना व्यक्ति का, जो सिस्टम होता है बोलने का, उसको ये बहुत इम्प्रूव करता है। तो उसमें पन्ना रत्न को यूज़ किया जाता है और कई प्रकार की आयुर्वेद प्रकाश में भी इन सभी रत्नों समेत पन्ने की कई सारी विशेषताएं भी बताई गई हैं। तो जिन जातकों को बोलने में समस्या हो या कॉन्फिडेंस उनका लूज हो तो पन्ना रत्न उनको धारण करना चाहिए, लेकिन अपनी जन्म कुंडली के आधार पर।
ठीक है, अब चलते हैं हम छठे रत्न की ओर।
आगे बढ़ते हैं। ये नीलम रत्न है। ऐसा कहा जाता है कि ये सभी नवग्रहों में सबसे तेज रत्न है, यानी कि सबसे जल्दी अपना प्रभाव दिखाने वाला रत्न। नीलम रत्न हमने सुना है कि एक ही रात में अपना प्रभाव दिखाने की क्षमता रखता है। ये शनि देव का रत्न है, यानी कि शनि जो ग्रह है उसका रत्न है। तो इसको भी कई लोग धारण करते हैं। बहुत सारे आ, आ, जो हमारे सेलिब्रिटीज़ हैं आ, उन लोगों ने भी ये रत्न धारण किया है। इस ये रत्न विशेष पावरफुल होता है, जिसको बोलते हैं रंग को राजा बनाने की क्षमता भी इस रत्न में है और राजा को रंक बनाने की क्षमता भी इस रत्न में है। तो बहुत तेज़ इसका प्रभाव होता है।
मतलब इतना तेज प्रभाव।
तो ये रत्न भी हमेशा मैंने कई लोगों को देखा है, मैं सभी से निवेदन करना चाहूँगा आपके चैनल के माध्यम से, जो तेज़ रत्न है, हाल तो कोई भी रत्न मैंने पहले भी कहा, खासकर नीलम और हीरा, हीरा भी बहुत तेज़ रत्न है। कभी भी किसी अच्छे विद्वान ज्योतिषीय के परामर्श के बिना ये रत्न बिल्कुल भी धारण ना करें, ये आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं।
अब चलते हैं सातवें रत्न की ओर।
सातवां रत्न आ, मैं आपको दिखाऊं तो रत्नों का राजा मैं अब आपको दिखाऊंगा, जिसको हीरा कहते हैं। ये आईजीआई सर्टिफाइड हीरा है, इंटरनेशनल जेमोलॉजिकल इंस्टीट्यूट से सर्टिफाइड है, इंटरनेशनली रिनाउंड ऑर्गेनाइजेशन है।
देखिए, जैसे कि आपको बताऊं कि फलों में राजा, और अगर मैं बात करूं एनिमल्स में तो उसमें भी राजा होते हैं, और इसी तरह रत्नों में भी राजा हैं।
ऐसे ही ये रत्नों का ये रत्नों का राजा है और ये है डायमंड यानी कि हीरा। ये शुक्र ग्रह से संबंध रखता है। शुक्र ग्रह आज के भौतिक जीवन में विशेष प्रभावी है।
जिसका कहते हैं शुक्र ग्रह खराब है, उस व्यक्ति के पास कितनी भी अकूट धन संपदा हो, वो उसका भोग नहीं कर सकता। शुक्र ग्रह आपको लग्जरी देता है, आपको विलासता देता है, आपको भोग देता है और आपको जो मटेरियल लाइफ है इसमें जीने की जो कला है, जो विधि है और जो आशीर्वाद है, वो शुक्र ग्रह आपको देता है। तो ये शुक्र ग्रह का रत्न हीरा, इसका उपरत्न भी मैंने आपके लिए निकाला है। देखिए हीरा एक एक्सपेंसिव स्टोन है, एक महँगा रत्न है, तो हर व्यक्ति के उसमें नहीं रहता कि अफोर्ड करे और हर व्यक्ति हीरा पहन पाए। तो हमारे जो पुराने जो ज्ञानी लोग रहे हैं, उन लोगों ने हमेशा हर वर्ग का ध्यान रखा है। इस बात का हमको कैसे पता लगता है कि ये ओपल है ना, ये हीरे का उपरत्न है, है ना। तो जो लोग हीरा धारण नहीं कर सकते वो लोगों को ओपल धारण करने की सलाह दी जाती है।
जैसे कि हीरा का जो अल्टरनेट है वो आपने उपरत्न बताया, उपल, तो ऐसे और रत्नों के बारे में अभी हमने बात की थी, तो इन सब का भी उपरत्न होता होगा।
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जैसे कि नीलम का उपरत्न नीली होता है और ये पुखराज का उपरत्न सुनहला होता है। तो जो महँगे रत्न है उनका सभी उपरत्न हमारे जो ज्ञानी पुरुष हैं उन्होंने हमको दिए हैं। तो आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे जिनसे, जिनके नाम से सभी ग्रह या सभी लोग, ग्रह तो नहीं कहूँगा, सभी लोग भय खाते हैं, राहु और केतु के विषय में। राहु ग्रह का जो रत्न है वो गोमेद है। गोमेद भी कई प्रकार के क्वालिटीज़ में आता है, जो मैंने आपके लिए निकाला है आपके व्यूअर्स को दिखाने के लिए। ये सबसे उच्चतम क्वालिटी का गोमेद है, इसको बोलते हैं सिलोनी का गोमेद। ये भी श्रीलंका की सिलोनी माइन से निकलता है, तो ये वो गोमेद है। इसके नीचे क्वालिटी के गोमेद भी आते हैं, लेकिन ये सबसे अच्छा गोमेद है। ये सिलोनी का गोमेद इसको कहते हैं। ये राहु के लिए पहना जाता है, राहु के दुष्प्रभावों को कम करने के लिए ये गोमेद रत्न को धारण कराया जाता
अच्छा शशांक जी, जैसे अ, मेरे मन में एक सवाल आ रहा है और हमारे व्यूअर्स के मन में भी एक सवाल आ रहा होगा कि कहा जाता है कि ये स्टोन है और स्टोन जो है वो सबसे ज़्यादा राजस्थान में पाया जाता है। आपने बताया कि ये श्रीलंका का है, तो राजस्थान और श्रीलंका के स्टोन में कुछ फ़र्क है?
है। देखिए, ये जो स्टोन आपने कहा राजस्थान में पाया जाता है, है ना, तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, राजस्थान में कोई भी स्टोन नहीं निकलता। राजस्थान के डेजर्ट से हम सिर्फ क्वार्ट्स निकालते हैं ना, जिसको जो क्वार्ट्स कहते हैं, एमेथिस्ट हो गया, सिट्रीन हो गया, है ना। जो अन्यत्र जो हमारे ये ये रत्न हैं, ये अलग अलग जगह से आते हैं और राजस्थान में एक मार्केट है जहाँ पर ये आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं।
तो राजस्थान में नहीं रहता।
राजस्थान में कोई रत्न नहीं होता है ना, राजस्थान में कोई रत्न नहीं होता। ये जो सबसे अच्छे पुखराज आते हैं वो श्रीलंका से आते हैं। सबसे अच्छे नीलम पहले हमारी भारत में कश्मीर की खदान थी, वहाँ से आते थे, अब शायद बंद हो गई है। तो श्रीलंका का नीलम भी अच्छा माना जाता है। ये हीरे कहीं और से आते हैं, मोती जापान से आते हैं, जापानीज़ मोती बहुत अच्छा होता है, केसी मोती उसको कहते हैं, केसी पर्ल। और ताहितियन वैली से मोती आता है। ये डेड सी का पर्ल है, इसको बोलते हैं सॉल्ट सी का, साउथ सी का पर्ल है ये, है ना। ये मूंगा भी इटालियन आता है, जापानीज़ आता है। तो जापानीज़ मूंगा बहुत अच्छा माना जाता है, इटालियन भी बहुत अच्छा माना जाता है, है ना। तो इसी प्रकार से जो हमारा पन्ना है, पन्ना कोलंबिया से बहुत अच्छा पन्ना निकलता है, जाम्बिया से बहुत अच्छा ये पन्ना निकलता है। और जो हमारी ये पंजशीर अफ़गानिस्तान में माइन है, उसका पन्ना बहुत अच्छा निकलता है। तो अलग अलग रत्न अलग अलग प्रकार से आते हैं। जो रत्नों की क्वालिटी है, जो उनकी गुणवत्ता है, वो रत्नों की खदान पे निर्भर करती है। ओपल भी दो प्रकार के आते हैं, एक इथोपियन ओपल आता है, एक ऑस्ट्रेलियन ओपल आता है। तो ऑस्ट्रेलियन ओपल कहते हैं बहुत बेहतर होता है। ऐसे ही फिरोज़ा आता है, फिरोज़ा कई जगह से निकलते हैं, लेकिन जो ईरान का फिरोज़ा निकलता है, इसको ईरानी फिरोज़ा कहते हैं, वो कहते हैं कि सबसे अच्छा फिरोज़ा होता है, है ना। इसी प्रकार से माणिक विश्व में अन्यत्र कई प्रकार की खदानों से निकलता है, लेकिन जो बर्मीज़ रूबी होता है, जो बर्मा से निकलता है ना, अब तो वहाँ भी खदानें बंद हो गई हैं, जो पुरानी बर्मा की खदानों से जो रूबी निकलता है, माणिक्य निकलता है, वो इंटरनेशनली बहुत ही एक्सपेंसिव है और उसकी बहुत अच्छी कीमत बाज़ार में लगती है। तो इसी प्रकार से अलग अलग जो रत्न है वो अपनी जहाँ से वो प्राप्त किए जा रहे हैं उस आधार पे, और उनकी क्वालिटी क्या है उस आधार पे, वो उनका वो कैसे दिख रहे हैं, उनके अंदर कितना इल्यूज़न है, कितनी गंदगी उनके अंदर ट्रैप है, और भी कई कई सारी स्टेजेस और लेवल होते हैं जिनको देखकर हम उन रत्नों की कीमत की वैल्यूएशन लगाते हैं।
अब हम आगे बढ़ते हैं। अब नोवा रतन जो है हमारा आखिरा।
नौवां रत्न, आखिरी रत्न केतु रत्न है। ये आप देखेंगे, इसको इंग्लिश में कैट्स आई कहते हैं और हिंदी में इसको बोलते हैं लहसुनिया। तो ये लहसुनिया रत्न है, ये केतु के दुष्प्रभावों को कम करने के लिए ये लहसुनिया रत्न पहनाया जाता है। ये भी, ये बहुत अच्छी क्वालिटी का मैंने लहसुनिया रत्न निकाला है आपके व्यूअर्स को दिखाने के लिए। ये देखिए, इसमें आप यदि लाइट मारेंगे तो मैं आपको दिखाऊं तो ये पूरा आपको जैसे बिल्ली की आंख चलती है इस प्रकार से दिखेगा। तो ये इसकी गुणवत्ता की पहचान है। तो
अच्छा श्वेतांग जी, जैसे कि ये रतन आपने बता दिए, नवरत्न यहाँ रखे भी हैं, तो इन्हें धारण करने के लिए जैसे कहते हैं कि अलग अलग रत्ती रत, रत, रत्तियों में आता है,
रत्तियों में जैसे आपने सुना होगा कि जो हमारे आयुर्वेद में दवाइयों को भी पहले रत्ती के हिसाब से दिया जाता था, उसी प्रकार से रत्नों को भी रत्ती के हिसाब से पहना जाता है। ये आपके एस्ट्रोलॉजी में जो आपका लग्न चार्ट है, आपकी कुंडली है, उस पर डिपेंड करता है कि आपका ग्रह कहाँ बैठा है, किस अंश का बैठा है, है ना। उसी को देख के आपके ज्योतिष ये बता पाएंगे कि आपको कितने रत्ती का रत्न धारण करना चाहिए।
तो मैक्सिमम कितना रत्ती रहता है मैक्सिमम?
ये आपके वजन पे निर्भर करता है और आपके उस प्लेनेटरी पोजीशन पे निर्भर करता है, उस ग्रह पे निर्भर करता है, उस ग्रह की स्थिति पे निर्भर करता है कि आपको आ, कितना रत्ती का रत्न पहनना चाहिए। यदि आपका बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है और आप अच्छा मतलब आपका ज्योतिष आपको कहते हैं कि आप अच्छा बड़ा भारी रत्न भी पहन सकते हैं, तो लोग पहनते हैं दस बारह पंद्रह रत्ती तक के रत्न भी पहनते हैं।
जैसे कि श्वेतांग जी, अलग अलग रत्ती का इसमें रहता है कि कितने रत्ती का न, रतन है वो पहनना चाहिए, उसके बारे में थोड़ी सी जान।
जैसे कि मैंने आपको बताया विशाल जी, आ, ये टोटली डिपेंड करता है आपकी प्लानिटरी सिचुएशन पे। मींस आपके लग्न चार्ट में आपके ग्रह कहाँ बैठे हैं, कितने अंश बल के साथ बैठे हैं और किस ग्रह के प्रभाव में बैठे हैं, तो उन्हीं सब के आधार पे, उन्हीं सब का आकलन करके हम इस बात का अंदाज़ा लगाते हैं, इस बात को हम निकाल पाते हैं कि किसी व्यक्ति को कौन सा रत्न कितनी रत्ती का धारण करना चाहिए।
अच्छा, जैसे कि अलग अलग रत्नों का अलग अलग महत्व है और अलग अलग रत्न अपनी कुंडली के अनुसार हम खरीदते हैं, लेकिन बाज़ारों में देखते हैं कि अगर रिंग की बात करूं तो नवरत्न की रिंग रहती है, गले में लॉकेट नवरत्न का रहता है, उसका क्या प्रभाव रहता है?
देखिए, मैं नहीं समझता हूँ उसका कुछ प्रभाव रहता होगा, क्योंकि आ, किसी भी व्यक्ति के ग्रह में, किसी भी व्यक्ति के बर्थ चार्ट में ऐसा नहीं होगा कि नव के नवरत्न अच्छे होंगे या नव के नवरत्न बुरे होंगे। तो इस प्रकार से ऐसी अंगूठियां धारण नहीं करनी चाहिए और वो उसकी ऑथेंटिसिटी भी ज़्यादा नहीं होती। आपको अपनी कुंडली का प्रॉपर अच्छे से अध्ययन करा के ही रत्न को धारण करना चाहिए। ये नवरत्न और इस चक्कर में व्यक्ति को नहीं पड़ना चाहिए, मेरा ये सुझाव।
जैसे कि श्वेतांग जी ने आज नवरत्न के बारे में हमें बताया और आपको मैं समझता हूँ कि समझ भी आ गया होगा कि नवरत्नों का क्या महत्व है। श्वेतांग जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपना कीमती समय।
धन्यवाद, धन्यवाद विशाल जी, और आपके Newswala Network को बहुत बहुत धन्यवाद।
और आने वाले संस्करणों में हर एक रत्न के विषय में मैं बहुत डीपली आपको समझाने का प्रयास करूंगा। प्रत्येक रत्न कितनी क्वालिटी का आता है, कैसी गुणवत्ता का आता है, सब चीज़ों को मैं कवर करने की अपनी ओर से प्रयास करूंगा। धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ शशांक त्रिपाठी जी, जिन्होंने आपको नवरत्न के बारे में बताया। ऐसी तमाम वीडियो को देखने के लिए आप देखते रहिए The Newswala Network. हम और हमारा ये जो सार तत्व का प्रोग्राम है ये कंटिन्यू आप देखते रहिए, इसमें नई नई चीज़ें हम आपको दिखाते रहेंगे। ऐसी तमाम वीडियो को देखने के लिए आप देखते रहिए The Newswala network. कैमरा पर्सन शुभम के साथ मैं विशाल गोस्वामी, जल्द मिलेंगे नई वीडियो के साथ।